ऊपर ऊपर से एकदम सिंपल, इजी, स्ट्रेट फॉरवर्ड लगता है, लेकिन अगर आपको उसे पूरी तरह से जानना है तो बड़ी डुबकी लगानी होगी, और वो डुबकी कैसे लगाते हैं ये मैं आपको बताऊंगा। अगर आपका फाउंडेशन वीक है तो घर बनाने का कोई मीनिंग ही नहीं रहता। अगर आपकी बॉडी नहीं है तो भी आपके पास घर नहीं है, और अगर आपके पास रूफ नहीं है तो घर में आप सेफ नहीं हो। इंडिया के टॉप इंस्टीट्यूट्स है रिसर्च के लिए, इनमें आपको अच्छी तरह से गाइडेंस दिया जाएगा, ये सारी स्किल्स दी जाएगी, सारे चांसेस, अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी आपको, जिनसे आप अपनी cosmology की स्टडी स्टार्ट कर सकोगे।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए SciAstra और करें अपने IAT and NEST का सपना साकार। Download the app now.
Hello जनता, मैं सिद्धार्थ वापस आ गया हूँ एक और cosmology वीडियो के साथ। सबसे पहले तो मैं आप सभी का बहुत शुक्रगुजार हूँ, आपने मेरे पिछले वीडियो पे इतना पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिया, कितने लोगों ने अपना इंटरेस्ट एक्सप्रेस किया cosmology में, cosmologist बनने में। तो आज के वीडियो में अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि इंडिया में cosmologist कैसे बनते हैं। This video will serve as a window into the journey of a cosmologist. सबसे पहले तो cosmology, just like everything in science, is an iceberg. ऊपर ऊपर से एकदम सिंपल, इजी, स्ट्रेट फॉरवर्ड लगता है, लेकिन अगर आपको उसे पूरी तरह से जानना है तो बड़ी डुबकी लगानी होगी, और वो डुबकी कैसे लगाते हैं ये मैं आपको बताऊंगा। अगर आप सरफेस लेवल नॉलेज से संतुष्ट हो तो आप कई अच्छी अच्छी पॉपुलर साइंस बुक्स पढ़ सकते हो, डॉक्यूमेंट्रीज देख सकते हो। इस वीडियो सीरीज में ही आपको काफी इंटरेस्टिंग नॉलेज मिलेगी, लेकिन आपको थोड़ा सा कुछ तो इनकम्प्लीटनेस फील होगा, आपकी कुछ सवाल पूरी तरह से आंसर नहीं हो पाएंगे उनसे। तो अगर आपको यूनिवर्स का एक डीप अंडरस्टैंडिंग चाहिए तो आपको अपनी पूरी लाइफ इस स्टडी को डेडिकेट करनी ही होगी। जस्ट लाइक अ मंक, जो साधु होते हैं, जो पहाड़ों में रहते हैं, जंगलों में रहते हैं, पूरी दुनिया से अलग सिर्फ ध्यान लगाते हैं, इस दुनिया को पूरी तरह से समझना चाहते हैं वो, उन्हीं की तरह तुमको भी ये कड़वा सच एक्सेप्ट करना ही होगा। अब हमने पहले भी वीडियोस बनाए हैं how to become a physicist, how to become a quantum physicist, और उन वीडियोस का इस वीडियो से काफी तालमेल है, काफी ज्यादा ओवरलैप है, लेकिन जो यूनिक चीजें हैं cosmology की वो मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आपको अच्छा cosmologist बनना है तो आपको स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन लगेगा आपके बेसिक साइंस का। जो भी टॉपिक्स आपके 12th syllabus में है उन टॉपिक्स में आपको एक्सपर्ट होना पड़ेगा, काफी थरली उन सब्जेक्ट्स को पढ़ना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम सॉल्व करने पड़ेंगे, तभी आपका अंडरस्टैंडिंग इतना स्ट्रांग होगा कि जो एडवांस टॉपिक्स है फिजिक्स में, मैथ्स में, उनको आप अच्छी तरीके से समझ पाओ और यूनिवर्स के अंडरस्टैंडिंग में उनको अप्लाई कर सको। जो एडवांस फिजिक्स के टॉपिक्स है they include general relativity, quantum mechanics, quantum field theory और पार्टिकल फिजिक्स।
जो एडवांस मैथ्स के टॉपिक्स है वो topics are very crucial to understanding not just these topics but also the nature of science itself. एक काफी पॉपुलर कोट है कि maths is the language of the universe. तो अगर आप यूनिवर्स की भाषा ही नहीं बोलते तो उसको समझ कैसे पाओगे? इसीलिए आपका मैथ्स में भी अच्छा होना काफी इंपॉर्टेंट है। मैथ्स में जो टॉपिक्स लगेंगे आपको वो होंगे अलजेब्रा, एडवांस अलजेब्रा जो आपको बीएससी और एमएससी में सिखाया जाएगा, उसके बाद में टोपोलॉजी और डिफरेंशियल ज्योमेट्री। ये हुए मैथ्स के टॉपिक्स जो आपको इंपॉर्टेंट है। उसके साथ साथ आपको कोडिंग भी आनी चाहिए। कोडिंग में आप अगर एक्सपर्ट ना हो तो भी चलेगा, लेकिन basics of programming, numerical problem solving क्या होता है ये आपका जानना काफी जरूरी है। मोस्टली फिजिक्स में पाइथन का काफी हैवी यूज होता है, लेकिन अगर आप थियोरी कर रहे हो तो आप मैथमेटिका भी यूज करोगे। And last but not the least, अगर आपके पास क्यूरियोसिटी नहीं है तो आप टफ क्वेश्चंस को अप्रोच नहीं कर पाओगे, उनको आंसर्स ढूंढ नहीं पाओगे। इसीलिए आपका क्यूरियोसिटी होना काफी जरूरी है and that will complete your entire house of cosmology. इसमें सारे के सारे एलिमेंट्स जो है दे आर वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आपका फाउंडेशन वीक है तो घर बनाने का कोई मीनिंग ही नहीं रहता। अगर आपकी बॉडी नहीं है तो भी आपके पास घर नहीं है, और अगर आपके पास रूफ नहीं है तो घर में आप सेफ नहीं हो। तो इसीलिए ये पूरा का पूरा जो हाउस ऑफ cosmology है ये आपको करना पड़ेगा if you want to become a cosmologist. Now the easiest way to achieve this is by studying in an IISER और नाइसर और IISc. ये जो इंडिया के टॉप इंस्टीट्यूट्स है रिसर्च के लिए, इनमें आपको अच्छी तरह से गाइडेंस दिया जाएगा, ये सारी स्किल्स दी जाएगी, सारे चांसेस अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी आपको जिनसे आप अपनी cosmology की स्टडी स्टार्ट कर सकोगे। You will learn from some of the leading experts in the field. You will get a chance to do internships in internationally acclaimed universities if you get into IISERs or NISER or IISc. अगर आप किसी और कॉलेज में साइंस पढ़ रहे हो तो आपको अपनी तरह से बहुत ज्यादा एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे, लेकिन nonetheless it is doable. Now just like any other journey, the first few steps of cosmology are the hardest to take, जहां पे आप डिसाइड करोगे कि आपको जीवन के सारी खुशियां त्याग करके cosmologist बनना है। But once you take those first few steps, the momentum will keep you motivated, and with a little bit of will and determination, you will find yourself overcoming every single challenge in your path and become a successful cosmologist before you know it.
आई होप इस वीडियो से आपको थोड़ी क्लैरिटी मिल चुकी होगी और थोड़ा अंडरस्टैंडिंग आपका डेवलप हो चुका होगा कि आपको cosmology एज अ हॉबी चाहिए या फिर एज अ लाइफस्टाइल चाहिए। और अगर आपको सच में cosmologist बनना है तो अभी से तैयारी शुरू करो, क्योंकि रास्ता काफी लंबा है। मिलते हैं।